हमें इंटीग्रेट करना है sin inverse ब्रैकेट में क्या है हमारे पास टू एक्स अपॉन में वन प्लस एक्स स्क्वायर। अच्छा एक बात बताओ, ये फॉर्मूला याद है आपको? साइन टू थीटा हमारा इक्वल होता है टू टेन थीटा अपॉन में one plus tan square theta, है ना। अगर मैं यहाँ पे एक्स की वैल्यू टेन थीटा पुट कर दूंगा तो क्या ये फॉर्मूला पूरा नहीं बन जाएगा जो कि इक्वल होता है इसके, है ना। फिर हमारा साइन से sin inverse कैंसिल हो जाएगा। तो पुट कर लेते हैं, लेट कर लेते हैं, लेट कर लो, let x is equal to tan theta on differentiating both side, तो हमें क्या मिलेगा, d x is equal to tan theta करो डिफ्रेंशिएट तो सेक स्क्वायर थीटा मिलने वाला है, और उसके बाद थीटा का हमें डी थीटा मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत? हमारा थीटा की वैल्यू क्या आएगा, थीटा is equal to क्या आएगा बताओ, x is equal to tan theta है हमारे पास, थीटा is equal to क्या आएगा, टेन को साइड ले आओ तो हमें मिलेगा टेन इनवर्स एक्स। इसकी हेल्प से हम क्या निकाल लेंगे, ये क्या है हमारे पास x is equal to zero से x is equal to one है, तो at point x is equal to zero पे हमारा टी की वैल्यू क्या होगी, सॉरी थीटा की वैल्यू क्या होगी, थीटा is equal to क्या आएगा हमारे पास, पुट करो यहाँ पे टेन इनवर्स ज़ीरो, तो थीटा की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पे टेन इनवर्स ज़ीरो, जो कि हमारा ज़ीरो के इक्वल होता है। और at x is equal to upper limit क्या है हमारे पास, वन है, तो वन पे क्या आएगी हमारे पास थीटा की value, theta is equal to क्या आएगा हमारे पास, पुट करो यहाँ पे one, theta is equal to tan inverse one, और वन हमारी होती है टेन पाई बाय फोर की वैल्यू, तो tan inverse tan pi by four, tan inverse tan cancel, तो बचा क्या हमारे पास पाई बाय फोर बच गया। तो यहाँ पे मैं लिख दूँ theta is equal to pi by four आएगा। ये हमारा लोअर लिमिट है, ये हमारा अपर लिमिट है, पुट कर दो आप। तो अभी हमारे पास थीटा is equal to zero से पाई बाय फोर हमें इंटीग्रेट करना है, ज़ीरो से pi by four, sine inverse का sin inverse, एक्स को हमने पुट किया है यहाँ पे, लेट किया है टेन थीटा, तो पुट कर दो टू टेन थीटा अपॉन में one plus tan square theta. D x की वैल्यू क्या है हमारे पास, ये जो कि है sec square theta d theta. तो यहाँ से हमारे पास वैल्यू क्या आ रही है, ज़ीरो से pi by four sine inverse, ये हमारा इक्वल होता है साइन टू थीटा के, तो साइन टू थीटा लिख दूँ यहाँ पे मैं, इंटू में क्या है मेरे पास sec square theta d theta, cancel हो गया। तो मुझे क्या बचा मेरे पास, टू थीटा इंटू में ये, तो टू तो कांस्टेंट है, बाहर निकाल लो चाहो तो आप, ज़ीरो से पाई बाय फोर, यहाँ पे बचा थीटा और sec square theta d theta.
तो अब आप इनका यूज़ करो आईलेट का, है ना। ये हमारा क्या होगा, ये क्या है हमारा अलजेब्रा है। किसी को डाउट हो अलजेब्रा क्यों है, देखो यहाँ पे ना एक्स की जगह पे थीटा लिख रखा है, ठीक है, ये थीटा है, अलजेब्रा है, ये हमारा ट्रिग्नोमेट्री है। तो पहले क्या आता है इनवर्स लॉग अलजेब्रा, तो ये हमारा यू होने वाला है, ये हमारा वी होने वाला है। ये रहा फॉर्मूला, यूज़ करो। कुछ लोग ऐसे भी लिखते हैं इसको फर्स्ट, इसको सेकंड फंक्शन, फर्स्ट सेकंड लिख के ऐसे ही कर लेते हैं, जो आपको अच्छा लगे। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है, अप्लाई करो यहाँ पे, तो क्या वैल्यू मिलेगी हमें, इज इक्वल टू, तो टू बाहर निकाल लो, अंदर क्या आएगा हमारे पास यू, यू हमारा थीटा है, तो थीटा इंटीग्रेशन ऑफ वी जो कि हमारा सेक स्क्वायर थीटा है, तो sec square theta d theta, फिर माइनस होगा, माइनस इंटीग्रेशन ऑफ किसका, d over d theta u का जो कि थीटा है हमारे पास, फॉर्मूला देख लो आप, ठीक है, यू का जो कि थीटा है हमारे पास, फिर इंटीग्रेशन we का जो कि हमारे पास सेक स्क्वायर थीटा है डी थीटा, फिर ब्रैकेट क्लोज होगा और डी थीटा आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। ये यूज़ किया है मैंने, वीडियो पॉज करके एक बार चेक कर लो कि सही तो किया है कि नहीं किया मैंने। आगे करें इसके बाद यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको टू, देखो लिमिट भी है हमारे पास जीरो से पाई बाय फोर, तो लिमिट भी चाहो तो यहाँ पे लिख दो, लिखना ही है ऐसे तो हमें जीरो से पाई बाय फोर। तो अब हम कहाँ पहुँच गए, यहाँ पे हैं हम, थीटा का theta, integration of sec square theta हमारा टेन थीटा होता है, सबको पता है बात, माइनस है तो minus, integration d over d theta, theta का वन आएगा, वन इंटू में इसकी वैल्यू टेन थीटा आने वाली है, integration of sec square theta tan theta होता है, तो वन इंटू में टेन थीटा, तो टेन थीटा आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे डी थीटा, ठीक है। और कहाँ से कहाँ तक है लिमिट हमारे पास, ज़ीरो से पाई बाय फोर, ओके, यहाँ तक कोई दिक्कत। अब इसके बाद इसकी वैल्यू क्या आएगी बताओ मुझे, इंटीग्रेशन ऑफ टेन थीटा किसके इक्वल होता है, दिखाया भी था मैंने स्टार्टिंग में ये आपको, log mod sec x plus c, एक फॉर्मूला और होता है minus log mod cos x plus c, एक फॉर्मूला ये भी होता है, ठीक है, जो आपको अच्छा लगे यूज़ कर सकते हो। अभी हम ये यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ two, theta tan theta minus, इसकी वैल्यू क्या है हमारे पास, लॉग मोड सेक, यहाँ पे एक्स है यहाँ पे लेकिन थीटा है इसलिए यहाँ पे सेक थीटा आएगा, और सी हमें प्लस करना नहीं है क्योंकि हम यहाँ पे हमें लिमिट दे रखी है ज़ीरो से पाई बाय फोर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, एक बार इसमें पाई बाय फोर पुट करेंगे, एक बार हम ज़ीरो पुट करेंगे, ऐसे ही करते हैं हमेशा। तो हमारी क्या वैल्यू आने वाली है, पहले इसके अंदर आप पाई बाय फोर पुट कर लो, तो टू इंटू में यहाँ पे क्या है, थीटा की वैल्यू पाई बाय फोर है तो पाई बाय फोर, फिर इंटू में टेन थीटा है जो कि टेन पाई बाय फोर आएगा, फिर minus sec sorry log mod theta sec theta, theta की वैल्यू पाई बाय फोर है तो यहाँ पे सेक पाई बाय फोर आ जाएगा हमारे पास, मोड के अंदर है ये, ठीक है। फिर माइनस लिखेंगे हम, फिर यहाँ पे इसमें जहाँ पे भी थीटा वहाँ पे ज़ीरो पुट कर दो, तो टू ये ज़ीरो इंटू में टेन थीटा ज़ीरो आएगा, minus log mod sec zero bracket close, ठीक है। तो यहाँ से मेरे वैल्यू क्या आ रही है, टू टेन पाई फोर हमारा वन होता है, तो pi by four into one pi by four ही आ जाएगा हमारे पास, minus log sec pi by four, cos pi by four क्या होता है, one by under root two होता है, one by under root two को उल्टा कर दो तो अंडर रूट टू आएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा हमारे पास, लॉग मोड के अंदर under root two, under root two positive है तो अंडर रूट टू ही लिख दो बस, मोड की जरूरत नहीं है यहाँ पे हमें। फिर माइनस टू इंटू में ज़ीरो और यहाँ पे क्या है सेक ज़ीरो, सेक ज़ीरो क्या होता है हमारे पास, कॉस ज़ीरो वन होता है, उल्टा कर दो वन ही आएगा। तो ये यहाँ पे क्या आ रहा है, लॉग वन आ रहा है, लॉग वन की वैल्यू ज़ीरो होती है, पिछले वीडियो में बताया था मैंने, लॉग वन हमारा ज़ीरो के इक्वल होता है, ठीक है। तो ये ज़ीरो होगा, टू इंटू में ज़ीरो माइनस ज़ीरो ज़ीरो आने वाला है, तो यहाँ पे ज़ीरो लिखो या मत लिखो एक ही बात है। तो हमारा आंसर क्या आ गया, टू इंटू पाई बाई फोर मतलब pi by two minus minus two into में लॉग अंडर रूट टू मतलब two log under root two, ये हमारा आंसर आ गया।